Hello and welcome to your channel AsTheyLikeIt. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि चाइनीज़ एंशिएंट ट्रैवलर्स ने इंडिया के बारे में अपने अकाउंट्स में क्या लिखा है। वैसे तो एंशिएंट टाइम में कई चाइनीज़ ट्रैवलर्स ने इंडिया को विजिट किया था, लेकिन एग्जाम के व्यू पॉइंट से तीन चाइनीज़ ट्रैवलर्स इंपॉर्टेंट हैं। वो हैं फाई हेन, दूसरे थे ह्वेनसांग एंड तीसरे थे इत्सिंग। ये सभी चाइनीज़ ट्रैवलर्स या तो इंडिया में एम्बेसडर बनकर आए थे या फिर ये इंडिया में बुद्धिस्ट स्पिरिचुअल नॉलेज गेन करने आए थे। फाइयान, हाइंगसांग और इत्सिंग ये तीनों चाइनीज ट्रैवलर्स इंडिया में फिफ्थ टू सेवेंथ सेंचुरी के बीच में आए थे। आइए सबसे पहले हम स्टडी करते हैं फाइयान के ट्रैवलर अकाउंट्स। फाइयान ने इंडिया को विजिट किया था अराउंड 411 ईस्वी में during the reign of Chandragupta two, और इन्होंने पाटलिपुत्रा को विजिट किया था from the north west. Fahien ने एक महायाना मोनेस्ट्री में डिस्कवर की थी अ कॉपी ऑफ विनय पिटका, और इसी के फलस्वरूप उन्होंने तीन साल पाटलिपुत्रा में गुजारे थे, जिसमें उन्होंने सीखा था संस्कृत और लिखी थी विनय रेगुलेशंस। फाइयान ने अपने ट्रैवल अकाउंट्स में कई जगहों का वर्णन किया है, जैसे कि श्रावस्ती, सारनाथ, बोधगया, वैशाली, राजगीर, तक्षशिला, पाटलिपुत्र, मथुरा और कन्नौज। इन सभी चाइनीज ट्रैवलर्स ने तत्कालीन इंडिया के रिलीजियस, पॉलिटिकल, इकोनॉमिक कंडीशंस के बारे में बताया है। आइए जानते हैं फाइयन ने इंडिया के रिलीजियस कंडीशन के बारे में क्या लिखा था। फाइयन ने कहा था कि तत्कालीन इंडियन गवर्नेंस टॉलरेंट थी और स्टेट का कोई भी इंटरफेरेंस नहीं था as far as religion is concerned. हर किसी को फुल इंडिपेंडेंस थी कोई भी रिलीजन परस्यू करने के लिए। जहाँ तक पॉलिटिकल कंडीशंस की बात है तो फाइयन ने कहा था कि इंडिया का गवर्नेंस सिस्टम उस समय वेलफेयर पॉलिटिक्स पर डिपेंड करता था, कोई भी कैपिटल पनिशमेंट नहीं दिया जाता था। जहाँ तक उस समय की इकॉनमी की बात है तो फाइयन ने उस समय की इकोनॉमिक कंडीशंस को भी प्रेस किया है। फाइयन ने इंडियन शिप्स की भी प्रशंसा करते हुए उनके आर्किटेक्चर की प्रशंसा की थी। आइए ब्रीफ में फाइयन के कुछ इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के बारे में बताते हैं। फाइयन ने अपनी इस वॉयज को अपने travelogue a record of Buddhist kingdoms में वर्णन किया है। यहाँ पे ये फैक्ट भी जान लें कि फाइयन ने तत्कालीन इंडिया की पॉलिटिकल कंडीशन के बारे में कोई भी स्पेसिफिक कमेंट्स नहीं किए हैं। साथ ही एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट ये है कि फाइयन ने जब इंडिया को विजिट किया था तो उन्होंने चंद्रगुप्ता टू के टेन्योर के बारे में कुछ भी मेंशन नहीं किया है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चाइनीज ट्रैवलर थे हाइनसांग। हाइनसांग ने इंडिया को विजिट किया था बिटवीन 629 टू 649 ईस्वी।
जिस समय कार्यकाल चल रहा था किंग हर्षवर्धन का। ह्वेनसांग ने इंडिया के तत्कालीन administrative, political, religious, economic and social conditions के बारे में लिखा है in his famous work C U की, यानी कि Buddhist record of the western world. Hiuen Tsang ने असम को विजिट किया इन 642 एडी और इन्होंने अटेंड किया था court of king Bhaskar Varman. Hiuen Tsang ने विजिट की थी मोर देन 100 मोनेस्ट्रीज और वो इम्प्रेस हुए थे king Harsha support for both scholarship as well as Buddhism. Hiuen Tsang ने स्पेंड किए थे five years studying in Nalanda university और इसी नालंदा यूनिवर्सिटी में ह्वेनसांग ने स्टडी किया था logic, grammar, Sanskrit and Yogacara school of Buddhism. Hiuen Tsang ने किंग हर्षवर्धन की ही रिक्वेस्ट पर अटेंड की थी कन्नौज की लार्ज बुद्धिस्ट असेंबली। राजा हर्षवर्धन ने ही ह्वेनसांग को प्रयाग के कुंभ मेले में भी इनवाइट किया था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चाइनीज ट्रैवलर थे इत्सिंग, जिन्होंने इंडिया को विजिट किया था इन 673 ईस्वी। इत्सिंग ने इंडिया को मेनली विजिट किया था फॉर स्टडिंग बुद्धिज्म और ये फर्स्ट ऐसे चाइनीज ट्रैवलर थे जिन्होंने इंडिया को विजिट किया था वाया सी रूट। इत्सिंग ने नालंदा यूनिवर्सिटी में 10 साल तक पढ़ाई की थी। इंडिया से इत्सिंग 685 ईस्वी में वापस गए थे और एनरूट इन्होंने स्टे किया था in Sri Vijaya kingdom in Sumatra. तो दोस्तों, ये थी हमारी coverage regarding important Chinese travellers जिन्होंने इंडिया को विजिट किया था। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। Thank you.